हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है EPFO revision series industrial relations industrial relations and labour law. काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार रहता है इस सीरीज़ का, क्योंकि यूजुअली मैंने खुद देखा है कि इसके प्रॉपर नोट्स अवेलेबल हैं नहीं और काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है स्टूडेंट्स में, एस्पिरेंट्स में कि सर पढ़ना क्या है। तो मेरी तरफ से इसके लिए पूरी पूरी कोशिश रहती है कि आपको स्टिपुलेटेड स्टिपुलेटेड नोट्स मिल जाएं, ताकि मतलब आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो। ठीक है जी। और देखिए, आपको आपने अगर मेरे सारे रिवीजन सीरीज़ के अभी तक जितने भी लेक्चर्स देखे हैं तो उसमें आपको पता होगा कि मैं क्यूज़ क्यूज़ बहुत देता हूँ। You know cues are very very important, क्योंकि जब आप क्यूज़ लेते रहेंगे तो आपका जो एक्सपेंशन है वो भी बढ़ता जाएगा। तो आपको इस लेक्चर के बाद तीन से चार घंटे आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, सो तीन से चार घंटे, थ्री टू फोर आवर्स आपको इसके बाद पढ़ना ही पड़ेगा। ठीक है, मैं आपको बता दूंगा कि पढ़ना कहाँ से। वैसे आपके जितने भी लॉज हैं, ठीक है जी, लॉज को पढ़ने का एक मैं बहुत ही सिंपल, बहुत सिंपल तरीका बोल रहा हूँ, वो आपको एडवोकेट एडवोकेट खोज डॉट कॉम, वहाँ से सिर्फ आपने बेयर एक्ट पढ़ना है। ठीक है जी, कोई भी अगर आपने एक्ट है तो सीधे बेयर एक्ट निकालना है और एक एक सेक्शन जो है वो आपने एक बार नज़र मार देना, क्योंकि बेसिकली बेयर एक्ट में क्या होता है, एक्सप्लेनेशन नहीं दी होती है, चीज़ें आपको ऊपर ऊपर से पूरा पता चल जाता है, तो उससे ज़्यादा EPFO पूछता भी नहीं है। ठीक है, क्योंकि एक जनरलाइज्ड एग्जाम है, स्पेशलाइज्ड एग्जामिनेशन नहीं है। ठीक है, तो without any further ado start करते हैं। अब देखिए, इंडस्ट्रियल रिलेशन का इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव जो है वो बहुत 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 ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमने पिछली बार क्या देखा था कि ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड है। ठीक है जी, eighteen seventeen eighteen nineteen century में अगर इंडिया में कोई चीज़ हो रही है तो यूरोप में भी कोई चीज़ हो रही थी, या फिर यूरोप में कोई चीज़ हो रही तो उसका रेमिफिकेशन इंडिया में भी था। ठीक है जी, और ये स्माइली बन गई। ठीक है, एनीवे, तो आपके जो इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव है वो भी बड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि हुआ कैसे था, तो इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। ठीक है जी, देखिए the beginning of process जो है वो इंडस्ट्रियलाइजेशन यूरोप से स्टार्ट हुआ है। ठीक है, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में आपका यूरोप यूरोप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास थोड़ा सा भी टाइम है एक्स्ट्रा तो आप वर्ल्ड हिस्ट्री का पढ़ सकते हैं, world history with perspective to Europe, मतलब यूरोप में क्या क्या हुआ था। और यूरोप में हुआ क्या था कि लेबर मूवमेंट आपकी इनिशिएट हुए थे, जो कि ग्रेजुअली ग्रो करके स्प्रेड हुआ था डिफरेंट कंट्रीज़ में, जिसकी वेरियस इम्पैक्ट्स आ गए थे। तो यूरोप जो है वो बेसिकली देखिए रेनेसांस हो गया या आपकी बाकी चीज़ें हैं, मैग्ना कार्टा हो गया, ये सारी की सारी जितनी भी मैं टर्मिनोलॉजीज बोल रहा हूँ दोस्तों, ये आपके एग्ज़ाम में पूछे जाने के बहुत बहुत चांसेस है। ठीक है जी, अब एशिया में क्या है, मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ जो है वो फॉरेन डोमिनेंस में थे। ये तो आपको भी पता है कि देखिए इंडिया भी खुद फॉरेन डोमिनेंस में था।
इंडिया में कॉलोनियल पीरियड चल रहा था, ठीक है, और ब्रिटिश रूल था, तो उसके साथ साथ लेकिन हमने देखा है, अब जैसे कि मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि हिस्ट्री से ही आपके मोस्टली क्वेश्चन बनेंगे, तो आपको पता है कि कितना ज़्यादा आपका पिछले कॉलोनियल पीरियड में पीजेंट मूवमेंट से लेके आपके जितने भी एक्ट्स वगैरह हैं वो उसी टाइम पे बने थे, तो फॉरेन डोमिनेंस काफ़ी ज़्यादा था। और जैसे ही जब इंडिपेंडेंट हो गए हमारे स्टेट, तो गवर्नमेंट का जो अप्रोच था वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में था, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्यू क्या है, आपने five year plans, five year plans पढ़ने हैं आज, ठीक है, जितने भी बने हुए हैं, ये आपका इकोनॉमी से रिलेटेड है, ठीक है जी। फाइव ईयर प्लान, यहाँ से आपके दो या तीन क्वेश्चन पक्का आएँगे, मैं गारंटी दे सकता हूँ फाइव ईयर प्लान से आपके दो या क्वेश्चन पक्का आ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका इकोनॉमी के आगे, लेकिन हमने देखिए रिलेट कहाँ से करा है, हमने रिलेट ही किया है industrial relation and labour law से, इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव से, ठीक है। अब देखिए इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ये सबने पढ़ा होगा, ठीक है जी, इनको सबको पता होगा कि हमने आपने बुक्स भी ली होंगी, ठीक है, ईपीएफओ के लिए मार्केट से सबने कुछ दिया होगा, तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को हम छोड़ नहीं सकते, this is very very important. अब इसके बारे में जानते हैं। अब देखिए ये फोटो है, ये फोटो क्या है, ये मेंबर है, members of commission on international labour legislation to Paris peace conference, Paris peace conference और सैमुअल गॉम्पर्स जो है फर्स्ट रो में, फर्स्ट रो में जो है, ठीक है जी, थर्ड फ्रॉम द लेफ्ट. अब थर्ड फ्रॉम द लेफ्ट कौन हुआ, ये हुआ one two three, third from the left, ठीक है जी, ये हैं। तो अब देखिए आईएलओ के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। अब ये क्या था, it was created in 1919। अब देखिए आईएलओ के बारे में हम इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव देख रहे हैं, लेकिन साथ में इंडियन पर्सपेक्टिव भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? फाउंडिंग मेंबर है, फाउंडिंग मेंबर है इंडिया, और देखिए उस टाइम पे तो हमारी आज़ादी भी नहीं हुई थी, but still we were a founding member. अब देखिए ये 1919 में क्रिएट हुआ था और treaty of Versailles, treaty of Versailles के बारे में पढ़ेंगे। देखिए अब जो चीज़ें हम बहुत ज़्यादा आप सुनते हैं, पढ़ रहे हैं, वो उसके आने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि यूपीएससी बोलता है कि यार ये चीज़ तो तुम्हें पता ही होनी चाहिए, बेसिक्स, वही ना, यूपीएससी गोज फॉर बेसिक्स, हवा नहीं बनाता है, ठीक है जी। चार से पांच क्वेश्चन हवे वाले होंगे, बाकी सब बेसिक्स पे। तो अब देखिए ट्रीटी ऑफ वर्सेलिस हुई थी, जिसकी वजह से क्या हुआ था, वर्ल्ड वॉर वन जो है वो एंड हो गई थी। तो ये ट्रीटी ऑफ वर्सेलिस देखिए ये वैसे ही इंपॉर्टेंट होगी, तो इसीलिए मैं कह रहा था कि आप हिस्ट्री से बहुत ज़्यादा चीज़ें रिलेट होंगी, ठीक है जी। अब उसमें हुआ क्या है कि वर्ल्ड वॉर वन एंड हो गई है और उसमें क्या रिफ्लेक्ट किया है, the belief that universal and lasting peace can only be accomplished on the base of social justice. अब देखिए सोशल जस्टिस, सोशल जस्टिस आ गया, तो अब पॉलिटी का दिमाग और चलाइए, पॉलिटी में सोशल जस्टिस कहाँ कहाँ दिया हुआ है, हिंट दे देता हूँ आपको, प्रियम्बल, या फिर हिंट दे देता हूँ directive principle of state policy, या हिंट दे देता हूँ आपको फंडामेंटल राइट्स। तो ये आपके क्यूज़ मिल गए आपको कि आपने क्या पढ़ना है, ठीक है जी। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आईएलओ जो है वो ड्राफ्ट हुआ था अर्ली 1919 में, किससे? Labour commission, by the labour commission, जो कि सैमुअल गॉम्पर्स जो थे उन्होंने चेयरपर्सन किए थे। और ये सैमुअल गॉम्पर्स कौन थे? ये अमेरिकन फेडरेशन ऑफ लेबर के हेड थे, अमेरिकन फेडरेशन ऑफ लेबर के हेड थे इन द यूनाइटेड स्टेट, ठीक है जी। अब इसमें रिप्रेजेंटेटिव्स कौन-कौन थे? नौ कंट्री के, नाइन कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव्स थे। अब देखिए इन नौ कंट्रीज़ में अगर आज की डेट में देखेंगे तो हम देखते हैं, ठीक है, उस टाइम पे 1919 की है, तो थोड़ा रीड कर लेते हैं। Belgium, Cuba, Czechoslovakia, France, Italy, Japan, Poland, UK and United States. अब ये नौ कंट्रीज 1919 की बात है। प्रेजेंटली 2021 में इन सब की कंडीशन देखिए आप, 2021 में इन सब की कंडीशन देखिए कैसी है। Belgium excellent, Cuba excellent, Czechoslovakia excellent, France excellent, Italy excellent, Japan excellent, Poland excellent, UK excellent, USA excellent. देखिए उस टाइम से लेके अभी तक ये इनकी जो प्रोग्रेस है वो एक्सीलेंट है, ठीक है, लेबर रिफॉर्म से लेके बाकी चीज़ों पे। अब हुआ क्या, आईएलओ जो है वो जेनेवा मूव कर गए थे। कब? इन द समर ऑफ 1920। तो आईएलओ जेनेवा मूव कर गई थी और फ्रांस के एल्बर्ट थॉमस जो थे ये फर्स्ट डायरेक्टर आए थे। ये कौन? Albert Thomas was the first director of the ILO. अब नाइन इंटरनेशनल लेबर कन्वेंशन और दस रिकमेंडेशंस, देखिए शुरू की बोल रहा हूँ मैं, नाइन इंटरनेशनल लेबर कन्वेंशंस और दस रिकमेंडेशन जो है वो अडॉप्टेड हुए थे इन लेस देन टू इयर्स। ये इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। और इस ये जो है ये स्टैंडर्ड जो है इन्होंने की इश्यूज कवर किए थे, वो की इश्यूज क्या क्या थे वो उनके बारे में जानते हैं। की इश्यूज जो लेबर से रिलेटेड थे कि आवर ऑफ वर्क्स, कि पागलों की तरह भेड़ बकरियों की तरह काम नहीं कराना है, अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोज़गारी से निजात पाना है, मैटरनिटी प्रोटेक्शन, ठीक है जी, नाइट वर्क फ्रॉम वुमेन, कि वुमेन को रात को वर्क अलाउड है कि नहीं है, पहले था ही नहीं, मिनिमम एज और फिर night work for young person, ठीक है। तो ये जो मुद्दे हैं इस पे काफ़ी ज़्यादा काम किया गया था आईएलओ के कन्वेंशंस पे, ठीक है। अब आईएलओ के ना कुछ की डॉक्यूमेंट्स हैं। अब वो की डॉक्यूमेंट्स आप अगर चाहें तो खुद आईएलओ की वेबसाइट पे जाके भी आप अगर आप गूगल करेंगे आईएलओ की डॉक्यूमेंट्स तो आपको मिल जाएंगे। मैंने भी वहीं की उनकी वेबसाइट से ही ये सारा कुछ ढूंढ के बनाया है, ठीक है जी। तो आईएलओ की डॉक्यूमेंट्स में क्या आते हैं, सबसे पहले आता है ILO declaration on fundamental principles and right at work, ठीक है जी। तो इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। देखिए अब ये देखिए adopted in 1998 declaration commits member states to respect promote principles rights in four categories four categories whether or not they have ratified in relevant conventions. मतलब कि चार कैटेगरीज पे काम करना है, ठीक है, उसके प्रिंसिपल्स राइट्स हैं, चाहे वो आपने रेटिफाई करें। रेटिफिकेशन का मतलब होता है एक्सेप्ट करना या नहीं, मतलब लागू करना कि नहीं, ठीक है जी, चाहे वो किए हैं या नहीं किए हैं। अब ये कैटेगरीज क्या है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, ठीक है जी। अब देखिए पॉलिटी, ये देखिए आईएलओ के कन्वेंशन हैं लेकिन इंडियन पॉलिटी की पर्सपेक्टिव से है। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन बताइए कौन से आर्टिकल में आता है freedom of association and form of association, या मतलब अपनी हम बना सकते हैं, ठीक है जी, या राइट टू प्रोटेस्ट है, ये है, ठीक है जी। The effective recognition of collective bargaining, ठीक है जी, कलेक्टिव बार्गेनिंग का कॉन्सेप्ट भी यहीं से है। The elimination of forced और कंपलसरी लेबर, ठीक है जी, ये भी हमारा पॉलिटी में कवर किया हुआ है। अबॉलिशन ऑफ चाइल्ड लेबर, ये भी हमारे इंडियन पॉलिटी में है। The elimination of discrimination in respect of employment and occupation, अगर कोई किसी ने मेरा डेली डोज ऑफ पॉलिटी का अगर देखा होगा तो उसमें ये वाली चीज़ है, elimination of discrimination in respect of employment and occupation article 16 के बारे में बात करिए। तो देखिए दोस्तों, देखिए कैसी चीज़ें ना जुड़ी हुई हैं आपके इंटरनेशनल ये इंडस्ट्रियल रिलेशन और पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी में। ये देखिए, ये अगर इंडस्ट्रियल रिलेशन है तो ये हमारी इंडियन पॉलिटी है, दोनों बिल्कुल साथ साथ चल रहे हैं। दिमाग खोल के इन लेक्चर्स को देखिएगा, इनका पीडीएफ लीजिएगा, स्टडी कीजिएगा, ठीक है। और जब आप दिमाग खोलेंगे तो आपके क्वेश्चंस बन के आएँगे, खुद ही बनेंगे, और आप बोलोगे कि यस अब लग रहा है कि हाँ मज़ा आ रहा है, ठीक है जी, ठीक है। जैसे राहुल गांधी कहते हैं नहीं मज़ा आ गया, उसी तरीके से आप भी बोलेंगे मज़ा आ गया। एनीवे, जब देखिए ILO declaration of fundamental principle and right work adopted in 1998 makes it clear that the rights are universal, ठीक है जी, and they apply to all people in all states regardless of level of economic development, मतलब सब पे ये लागू होते ही होते हैं, ठीक है जी। अब ये पर्टिकुलरली मेंशन ग्रुप कर, मेंशन करता है ग्रुप्स विद स्पेशल नीड्स, ठीक है जी। ग्रुप्स जो हैं वो जो जिनकी स्पेशल नीड है उनके लिए कैसा है, जिसमें कि अनएम्प्लॉयड और माइग्रेंट वर्कर्स के लिए है, ठीक है जी। तो ऊपर जो हमने पढ़ा है अनएम्प्लॉयड और माइग्रेंट वर्कर्स के लिए दिया हुआ है, और ये इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ही नहीं बोलता है कि economic growth alone is not enough, वो कहते हैं कि इक्विटी, सोशल प्रोग्रेस और पॉवर्टी हटाना भी एक बहुत बड़ा मकसद है, ठीक है जी। तो ये एक पहला की हमने डॉक्यूमेंट पढ़ा, ठीक है। अब आगे आते हैं, ये देखिए Treaty signed, war over, Wilson leaves Paris, sails Sunday, German pledge to act in good faith. अब ये क्या हुआ था ट्रीटी ऑफ वर्सेलिस के बारे में? ट्रीटी ऑफ वर्सेलिस के वो क्योंकि हमने ऊपर पढ़ा था तो इसको जानना ज़रूरी है, और वैसे भी ये वर्ल्ड हिस्ट्री में इंपॉर्टेंट है। अब ट्रीटी ऑफ वर्सेलिस क्या है? ये एक पीस डॉक्यूमेंट साइन हुआ था, ठीक है जी, between imperial Germany and the allied power. कब? 28 जून 1919। क्रोनोलॉजी समझ रहे हैं आप, ठीक है जी। आजकल क्रोनोलॉजी बहुत ही ज़्यादा चर्चे में है, आज ही कैसे ही नहीं, बहुत टाइम से ही। अ, हमारे पूजनीय अमित शाह जी का फेवरेट वर्ड है। अ, ऐसे बीच बीच में कभी कभी थोड़ा सा मजाक करने का मन मुझे इसलिए करता है क्योंकि बच्चे जो हैं वो बोर हो जाते हैं लेक्चर में कि सर यार बोली जा रहे बोली जा रहे रीड ही करी जा रहे हैं। बट मुझे जो है मतलब अपने एस्पिरेंट्स और एस्पिरेंट्स और जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ एक कनेक्ट फील होता है कि हाँ ठीक है, मेरे सामने बैठे हुए हैं और इंडिया के किसी कोने में बैठ के ये लेक्चर देख रहे हैं। एनीवे ठीक है, अब ये जो ट्रीटी है इसने एंड किया था। क्या एंड किया था? State of war that had existed between Germany and the allies from 1914, और वो वर्ल्ड वॉर वन को एक एंड पे लेके आए थे। ठीक है दोस्तों, तो वर्ल्ड वॉर को एंड पे लेके आए थे। This is there, okay. अब आते हैं कि treaty gets its name from the palace of Versailles. तो आप गूगल भी कर सकते हैं कि पैलेस ऑफ वर्सेलेस कैसा है, जहाँ पे साइन हुआ था, इसलिए इसको ट्रीटी ऑफ वर्सेलेस कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं India and ILO. India and ILO मैंने ऊपर भी बात करी थी, इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में थोड़ा जानते हैं कि क्या है। ठीक है, India and ILO chronicle of a shared journey 1919 2019, 100 साल हुए थे तब। ठीक है जी, अब जानते हैं क्या है। देखिए, अब इंडिया जो है एक फाउंडर मेंबर है, फाउंडर मेंबर है किसका? आईएलओ का, जो कि 1919 में आया था। एट प्रेजेंट जो है इंडिया एट प्रेजेंट आईएलओ के 186 मेंबर है। ये मैंने आईएलओ ऑर्गेनाइजेशन जो है इंडिया की जो है ऑफिशियल वेबसाइट वहाँ से ली हुई सारी इन्फॉर्मेशन। ठीक है जी, अब यूनिक फीचर ऑफ आईएलओ का क्या है? एक ट्राई पार्टाइट कैरेक्टर। ट्राईपार्टाइट का मतलब होता है तीन, तीन, जैसे आपका ट्राईपॉड होता है ना कैमरा का, वैसे ही तीन, तीन की तरह है इसका। ठीक है जी, अब मेंबरशिप ऑफ आईएलओ क्या करता है? वो इंश्योर करता है कि growth of tripartite system in the member country. Her level पे क्या है, ऑर्गेनाइजेशन जो है गवर्नमेंट के एसोसिएशन, एसोसिएशन होती है, किसमें दो सोशल पार्टनर्स होते हैं जिसमें वर्कर और एम्प्लॉयर है। तो मतलब आपके वर्कर आ गया, एम्प्लॉयर आ गया और आईएलओ भी आ गया, तो ये ट्राईपार्टाइट हो गया। ठीक है जी, अब ये तीनों ग्रुप जो है वो रिप्रेजेंट किए जाते हैं almost in all organs of ILO. Organs पे आ जाते हैं। ठीक है जी, तीन ऑर्गन्स क्या क्या हैं आईएलओ के और कैसे होते हैं। देखिए ये है पहला इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस, इसके बारे में आप गूगल प्लीज़ कर लीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा है और लेक्चर बहुत ही बड़ा हो जाता है, ठीक है जी। तो आईएलओ में इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस है जिसमें कि जनरल असेंबली ऑफ आईएलओ ये साल में मंथ ऑफ जून में मिलते हैं, ठीक है जी। दूसरा क्या है, गवर्निंग बॉडी, इसमें एग्जीक्यूटिव काउंसिल होते हैं आईएलओ में और ये तीन टाइम मिलते हैं साल में, तीन बार मिलते हैं, कब, मार्च, जून और नवंबर में, ठीक है जी। फिर आता है आपका इंटरनेशनल लेबर ऑफिस, अब ये परमानेंट सेक्रेटरीट है, ठीक है जी। ये इंटरनेशनल लेबर ऑफिस जो है परमानेंट सेक्रेटरीट है। अब जो वर्क क्या है कॉन्फ्रेंस का और गवर्न गवर्निंग बॉडी का, वो है कि सप्लीमेंट करना है किसका, रीजनल कॉन्फ्रेंसेस को, रीजनल एडवाइजरी कमिटीज़ को, ठीक है जी, इंडस्ट्रियल एंड एनालॉगस कमिटीज़ को, committees of expert, panel of consultant, special conference and meetings etcetera. ये कॉन्फ्रेंस का काम है बेसिकली। आपका जितना भी ताम झाम है, ये जितने भी हमने दिए हैं इसका करना है, ठीक है जी। चलिए अब आते हैं कोर कन्वेंशन ऑफ आईएलओ। अब कोर कन्वेंशन जो है आईएलओ के, उसके बारे में हम थोड़ा सा जानते हैं क्या होता है। अब आठ कोर कन्वेंशन हैं ऑफ आईएलओ जिनको हम फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स कन्वेंशन भी कहते हैं। वैसे तो आपकी कन्वेंशन बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन फंडामेंटल और ह्यूमन राइट्स कन्वेंशन कौन कौन सी हैं? सबसे पहले है फोर्स्ड लेबर कन्वेंशन, ठीक है जी। फिर आता है abolition of forced labour convention. और देखिए ये जब आप कर रहे हैं तो इंडियन पॉलिटी से पक्का पक्का जोड़ना प्लीज़, भगवान के लिए आर्टिकल्स ढूंढ लेना कि कौन से आर्टिकल में इसके लिए दिया हुआ है, ठीक है जी। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से आपके पॉलिटी के क्वेश्चन भी निकल के आएंगे, ठीक है। Abolition of force labour convention हो गया, फिर इक्वल रेम्यूनरेशन कन्वेंशन हो गया, डिस्क्रिमिनेशन हो गया। देखिए पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी के डिस्क्रिमिनेशन, आप ये आर्टिकल्स अगर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे मैं धन्य हो जाऊंगा, बहुत बड़ा मज़ा आएगा कि हाँ ठीक है बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है जी। मिनिमम एज कन्वेंशन, ये देखिए यहाँ पे भी है मिनिमम एज कन्वेंशन, काम करने वाले आप मुझे इंडियन पॉलिटी के बताएंगे, ठीक है जी। Worst form of child labour convention, ये भी इंडियन पॉलिटी में है, ठीक है जी। अब ये देखिए ये जो छः हैं ना ये रेटिफाइड कर दिए गए हैं इंडिया से, ये one two three four five six जो हैं ये रेटिफाई कर दिए हैं इंडिया से, ठीक है जी। अब दो कौन से हैं, freedom of association, protection of right to organised convention, ये वाला, और right to organise and collective bargaining, ये वाले जो हैं रेटिफाई नहीं करे हैं, इसके इंडिया ने रेटिफिकेशन नहीं करी है as per the website of Indian government, ठीक है जी।
चलिए अब ये हो गया हमारा आईएलओ। अब आते हैं फैक्ट्रीज एक्ट 1948, इसके सेलिएंट फीचर्स, ठीक है, इसके सेलिएंट फीचर्स के बारे में हम जानेंगे, ठीक है जी। अब ये फैक्ट्रीज एक्ट जो है वो हाफ करवाया हुआ है, क्योंकि अगर मैं फुल करवाता तो आपका ये लेक्चर जो है डेढ़ से दो घंटे चला जाता। इसका जो हाफ पार्ट है वो आप अगले वाले लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। तो अब इसके बारे में थोड़ा जानते हैं कि इम्पॉर्टेंट सेक्शन कौन-कौन से हैं। जो सेक्शंस होते हैं वो ज़रूरी नहीं आपने रटने हैं, ठीक है जी, लेकिन इम्पॉर्टेंट सेक्शन जो हैं जहाँ से क्वेश्चन बनने की बहुत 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 संभावना है, जहाँ पे मैं हम मॉक टेस्ट में भी मैं आपके यहीं से क्वेश्चंस बनाता हूँ, क्योंकि ये एक्ट मैंने पढ़ा हुआ है, मैंने पूरा बेयर एक्ट नहीं डाला है, आपकी सिंप्लीफाई करने के लिए बिल्कुल डाला हुआ है, तो इसके बारे में जानते हैं, ठीक है जी। और फैक्ट्रीज एक्ट 1948 के सेलिएंट फीचर्स देखते हैं, ठीक है जी। अब देखते हैं इंटरप्रिटेशन। अब ये सेक्शन जो है ना डेफिनेशन पार्ट के साथ करता है डील, कौन सा, सेक्शन 2 स्पेशली। देखिए आप किसी भी, अगर किसी भी एक्ट पे जाएंगे तो यूजुअली देखेंगे कि सेक्शन 2 या 3 जो है वो डेफिनेशन पे ही आता है। 1 जो है, सेक्शन 1 जो है वो एक्ट के बारे में बताता है कि एक्ट क्या है, और 2 जो है वो डेफिनेशन के बारे में बताता है। और सेक्शन 2 में इतनी ज़्यादा डेफिनेशंस हैं, मतलब आपको, मतलब कि अगर आपको कोई पूछता है कि सपोज़ अडोलेसेंट जो है वो कौन से सेक्शन में डिफाइंड है, और आपके पास ऑप्शन दे दिया वो सेक्शन 1 2 3 4, तो आपका जो 90% रहेगा वो सेक्शन 2 है। मतलब अगर आप अपना थोड़ा दिमाग लगा के एलिमिनेशन से भी करेंगे तो सेक्शन 2 आपका आंसर रहेगा, ठीक है जी। अब सेक्शन 2 में क्या क्या डिफाइन करा हुआ है वो हम जानेंगे, ठीक है जी, कि होता क्या क्या है। लेट्स सी कि उसमें क्या क्या आता है, ठीक है जी। अब आते हैं अडल्ट। अडल्ट क्या होता है? Person who has completed 18 years of age, मतलब जो 18 साल की कंप्लीट कर चुका है, नॉट लेस देन, ठीक है जी, 18 ईयर्स कंप्लीट कर चुका है, 18 ईयर्स 1 डे भी हुआ है तो वो अडल्ट होगा, ठीक है जी। फिर आते हैं एडोलेसेंट। एडोलेसेंट का मतलब क्या होता है? Person who has completed 15 years of age. Adolescent होता है 15 साल जिसने कंप्लीट कर लिया या फिर उससे ऊपर, ठीक है जी, but has not completed 18 years, ठीक है जी, मतलब 15 साल से ऊपर और 18 साल से नीचे को हम क्या बोलते हैं? एडोलेसेंट, ठीक है जी। अब आते हैं कैलेंडर ईयर। कैलेंडर ईयर का मतलब क्या होता है? पीरियड ऑफ 12 मंथ्स, 12 महीने, सॉरी 12 महीने beginning with the first day. First day कब कब माना जाएगा? जनवरी इन एनी ईयर, मतलब जनवरी का फर्स्ट डे से हम जो है कैलेंडर ईयर मानेंगे, ठीक है जी। अब आते हैं चाइल्ड। चाइल्ड का मतलब होता है person who has not completed 15 years, मतलब 15 साल जिसने कंप्लीट नहीं करे, मतलब कि आपका पंद्रह साल से नीचे जो है वो चाइल्ड मानेंगे। तो आपको समझ आ गया होगा अडल्ट क्या होता है, एडोलेसेंट क्या होता है, चाइल्ड क्या होता है। कई बार आपका क्या होता है कि ऐसे टाइप के क्वेश्चंस में भी आप ये लिख देंगे तो आपको अच्छे खासे मार्क्स मिल जाएंगे क्योंकि आपने लीगल जो है वो भाषा यूज़ करी है। अब आते हैं कॉम्पिटेंट पर्सन। कॉम्पिटेंट पर्सन क्या है? In relation to any provision of this act. इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या है, एक ऐसा व्यक्ति या पर्सन और ऐसा इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन भी है, देखिए कॉम्पिटेंट पर्सन इंस्टीट्यूशन भी माना गया है, जो रिकग्नाइज किया है किसने, चीफ इंस्पेक्टर ने। चीफ इंस्पेक्टर जो है वो कौन है, गवर्नमेंट होते हैं। For the purpose of carrying out test, ठीक है जी, टेस्ट हो गए, examination, inspection required to be done in factory under the provision, मतलब कि कोई भी आपके टेस्ट हो गए, एग्जामिनेशन हो गए, जो कि हम एक कॉम्पिटेंट पर्सन के साथ कर सकते हैं, जो कि चीफ इंस्पेक्टर ने रिकग्नाइज किया है, उसको हम कॉम्पिटेंट पर्सन मानेंगे। ठीक है जी। अब उसमें क्या क्या है, ठीक है जी, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस जो है पर्सन का या फैसिलिटी का, वो डिटरमिन करेगा कि कॉम्पिटेंट पर्सन क्या है। और जो qualification experience of person employed in such institution and facility available therein with regard to conduct of such test and examination and inspection, and more than one person on institution can be recognized as competent person in relation to a factory। मतलब कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि उस टाइप के टेस्ट या एग्जामिनेशन एग्जाम या फिर आपके इंस्पेक्शन जो है वो कॉम्पिटेंट है उसको करने के लिए, उसको हम कॉम्पिटेंट पर्सन कहेंगे। और वो ज़रूरी नहीं है एक व्यक्ति है, वो एक इंस्टीट्यूशन भी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, फिर आते हैं हैजार्डस प्रोसेस। हैजार्डस प्रोसेस का मतलब क्या होता है, प्रोसेस या फिर activity in relation to an industry specified in first schedule, मतलब कि कोई इस तरीके के प्रोसेस जो फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन किए हुए हैं। ठीक है जी, जी के जिसमें कि unless special care is taken, raw material use therein immediate और finished product, by product, waste, effluent, therefore, मतलब कि ये जो आपके हैजार्डस प्रोडक्ट्स है, बिल्कुल सिंपल भाषा में कहें, वो क्या होते हैं, जो कि कॉज करते हैं material impairment to health of the person, मतलब कि हेल्थ ऑफ द पर्सन की मटेरियल इम्पेयरमेंट, मतलब कि उनको नुकसान पहुंचाते हैं, जो कि एंगेज्ड हैं और या फिर कनेक्टेड हैं ऐसे प्रोसेसेस में। ठीक है जी, जो कि रिजल्ट करते हैं पॉल्यूशन ऑफ जनरल एनवायरनमेंट, तो उसको हम हैजार्डस, हैजार्डस क्या कहेंगे, प्रोसेस कहेंगे, हैजार्डस प्रोसेस कहेंगे। ठीक है दोस्तों, फिर आते हैं यंग पर्सन। और यंग पर्सन कौन है? A person who is either a child और एन एडोलेसेंट। अब देखिए चाइल्ड की डेफिनेशन कौन थी, पंद्रह से नीचे, एडोलेसेंट की क्या मतलब है पंद्रह से ऊपर या फिर अठारह से नीचे। तो यंग पर्सन कौन होगा? पंद्रह से अट्ठारह के बीच में, ठीक है जी। ये इसकी डेफिनेशन आ गई। दिन का मतलब क्या होता है? डे का मतलब होता है period of 24 hours beginning at midnight, मतलब रात के बारह बजे, <laughs> सॉरी बारह बजे आपका टाइम पीरियड स्टार्ट होगा और अगले रात के बारह बजे तक वो 24 आवर्स का जो टाइम पीरियड होगा उसको हम क्या बोलेंगे? एक दिन, ठीक है जी। वीक का मतलब क्या होता है? वीक का मतलब होता है seven days beginning at the midnight on Saturday, मतलब रात के बारह, again sorry midnight on the Saturday, ठीक है जी, सैटरडे नाइट से स्टार्ट होगी। Such other night may be approved in the writing of particular area by chief inspector of the factory, ठीक है जी, मतलब कोई और अगर नाइट हमने अप्रूव करनी है तो chief of the chief inspector of the factory है वो डिसाइड करेंगे कि नहीं जी हमारा जो है सैटरडे नहीं है, हमारा तो मंडे है, मंडे की मिड नाइट से स्टार्ट होगा या फिर संडे की मिड नाइट से, तो वो chief of the inspector of the factory भी डिसाइड कर सकते हैं। अब आते हैं पावर। पावर का मतलब होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है जी, जो कि मैकेनिकली ट्रांसमिटेड है and not generated by human और एनिमल एजेंसी, मतलब कि तारों के माध्यम से जो ट्रांसफ़र हो रही है, ठीक है जी, उसको हम क्या कहेंगे? पावर कहेंगे, ठीक है जी। और प्राइम मूवर क्या होता है? प्राइम मूवर होता है कोई इंजन, मोटर या फिर कोई ऐसा अप्लायंस जो कि जनरेट करता है या फिर प्रोवाइड करता है पावर। तो ठीक है जी, आपका जनरेटर भी आ गया उसमें, ठीक है जी, उसमें फिर आपका इन्वर्टर भी आ गया, उसको हम प्राइम मूवर कहेंगे, ठीक है जी। अब ट्रांसमिशन मशीनरी क्या है? देखिए डेफिनेशन है, ज़रूरी नहीं है कि आपको मतलब कि इनको रटना है, बट समझना ज़रूरी है कि ट्रांसमिशन मशीनरी टाइप क्या होता है। उसका मतलब होता है कोई shaft, wheel drum, pulley, system of pulley, coupling, clutch, driving belt या कोई भी इस तरीके का अप्लायंस डिवाइस जो कि मोशन ऑफ प्राइम मूवर से ट्रांसमिट करता है। क्या क्या ट्रांसमिट करता है? आपकी इलेक्ट्रिसिटी या फिर पावर, ठीक है जी, तो उसको हम ट्रांसमिशन मशीनरी कहेंगे। अब मशीनरी में क्या क्या आता है? मशीनरी में प्राइम मूवर्स आता है, ऊपर हमने बात कर ली थी, ट्रांसमिशन मशीनरी आ गई, या फिर कोई भी ऐसा अप्लायंस जो कि power is generated, transformed, transmitted और अप्लाइड, मतलब कि बिजली के झटके देने की व्यवस्था, ठीक है जी। फिर आते हैं मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस का मतलब क्या होता है? मेकिंग, बनाना, ऑल्टर मतलब चेंज करना, रिपेयरिंग मतलब ठीक करना, ऑर्नामेंटिंग मतलब उसको आप ऑर्नामेंटिंग करेंगे, फिनिशिंग मतलब ठीक ठाक करना, packing, oiling, washing, cleaning, breaking up, demolishing, otherwise treating, adapting any article और substance with view to use, sale, transport, delivery, disposal और स्टोरेज। देखिए क्या मतलब, क्या ही मतलब इन्होंने बना दिया हुआ है ना, मैन्युफैक्चरिंग का मतलब होता है इतना कुछ, ठीक है जी।
चलिए अब आते हैं वर्कर। वर्कर का मतलब होता है एक पर्सन, चाहे ठीक है जो कि एम्प्लॉयड है डायरेक्टली या फिर किसी एजेंसी के through, including a contractor, with और without the knowledge of the principal employer. अब इसके बारे में जानते हैं, थोड़ा सा समझते हैं। मैं सपोज एक फैक्ट्री का मालिक हूँ, ठीक है जी, ये आपके एक घोड़ा गाड़ी है, ठीक है जी, बाहर खड़ी हुई है, सामान लेके आना फैक्ट्री का यहाँ पे, ठीक है जी, घोड़ा गाड़ी यहाँ पे आई, कुछ प्रॉब्लम हुई और इसके घोड़े का प्रॉब्लम हुई। अब क्या है, ये घोड़ा गाड़ी वर्कर रहेगा कि नहीं? Yes, this will be the worker. क्यों? अब देखिए, विद और without knowledge of principal employer, मैं मालिक बैठा हुआ हूँ, मुझे क्या पता कि घोड़ा गाड़ी लेके आए हैं, वेदर रिम्यूनरेशन और नॉट, ठीक है जी, इन एनी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस और in cleaning part of machinery premises used for manufacturing process और in any kind of work incidental और कनेक्टेड विद मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। देखिए घोड़ा गाड़ी आ रही थी, सामान लेके जा रही थी, ठीक है जी, subject of the manufacturing process but does not, अब देखिए इसमें क्या है, but does not include any member of the armed forces of the union. अब देखिए इसमें वर्कर जो है, आर्म्ड फोर्सेस जो हैं, आर्म्ड फोर्सेस वाले जो हैं उनको इंक्लूड नहीं किया जाता है, ठीक है दोस्तों, तो दे आर नॉट इंक्लूडेड. तो ये आपके आगे वर्कर, ठीक है जी। अब फैक्ट्री का मतलब क्या होता है? फैक्ट्री का मतलब होता है any premises including precinct thereof, मतलब अब इनके बारे में देखते हैं, जहाँ पे where an ten और मोर वर्कर्स आर वर्किंग, मतलब दस या दस से ज़्यादा वर्कर्स आर वर्किंग और were working on the day of the preceding twelve month, मतलब कि बारह महीने महीने से वो काम कर रहे थे, कितने, दस या दस से ज़्यादा, in any part of which manufacturing process is carried out. मतलब अब देखिए ऊपर हमने मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस समझ लिया कि क्या होता है, तो दस या दस से ज़्यादा जो लोग हैं वो काम कर रहे थे जहाँ पे कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो है कैरिड आउट हो रहा था, उसको हम क्या कहेंगे, फैक्ट्री वर्कर कहेंगे। दूसरा पॉइंट क्या है, जहाँ पे ट्वेंटी या मोर वर्कर्स आर वर्किंग, मतलब बीस या बीस से ज़्यादा लोग वर्कर हैं और were working on the day of the preceding twelve, मतलब बारह महीने से काम कर रहे थे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में, उनको हम जो है वर्कर्स कहेंगे, ठीक है जी। लेकिन अब इसमें एक क्लू है, but does not include a mine subject to the operation of, अब माइंस एक्ट के अंतर्गत ये कुछ अलग सा है कि इन माइन सब्जेक्ट जो दिए हुए हैं वो नहीं इंक्लूड होंगे, या फिर कोई मोबाइल यूनिट, मोबाइल यूनिट किसका, armed forces of the union, या फिर रेलवे शेड, होटल, रेस्टोरेंट और ईटिंग प्लेस, तो ये उनको हम वर्कर्स में नहीं इंक्लूड होंगे, क्योंकि आपको पता है कि आर्म्ड फोर्सेस और रेलवेज के अलग अलग एक्ट्स हैं, and so are the Acts of the different of the mines act. ठीक है जी, चलिए अब आते हैं ऑक्यूपायर। ऑक्यूपायर का मतलब क्या होता है? ऑक्यूपायर ऑफ फैक्ट्री का मतलब होता है the person who has ultimate control, किस पे? अफेयर्स ऑफ द फैक्ट्री, मतलब कोई ऐसा इंसान जिसका मैं यहाँ का जयकांत शिकरे हूँ, उसको हम ऑक्यूपायर बोलेंगे। ठीक है जी, अब आते हैं सेक्शन सेवन पे। सेक्शन सेवन क्या है? नोटिस बाय ऑक्यूपायर। नोटिस जो है ऑक्यूपायर को देना पड़ता है। ठीक है जी, ये इसमें ना डेज जो मैं बोलूँगा, डेज जिन पे फोकस करूँगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ठीक है जी, अब क्या है, the occupier shall at least fifteen days before he begins to occupy or use any premises as factory send to chief inspector a written notice containing few few things. ठीक है जी, मतलब पंद्रह दिन से पहले फैक्ट्री के शुरू होने से पहले चीफ इंस्पेक्टर को रिटन नोटिस भेजना पड़ेगा। किस चीज़ के बारे में? सबसे पहले क्या है, उसको बताना पड़ेगा name and situation of the factory जी, कहाँ पे उसका नाम क्या है और कहाँ जैसे है। Name and address of the occupier, मतलब जो कि अपनी जो ऑक्यूपायर भेज रहा है वो अपने नाम और एड्रेस भी भेजे। Name and address of the owner of the premise और बिल्डिंग, तो कई बार होता है कि ऑक्यूपायर जो है वो ज़रूरी नहीं कि ओनर भी हो, ओनर कोई और होता है। ठीक है जी, ठीक है जी। और क्या है, address to which communication relating to factory may be sent. कई बार आपका हेड ऑफिस जो होते हैं वो कहीं और होते हैं, तो आप आपके जितने भी चीज़ें हैं, मतलब आपके जितने भी कोई फाइन्स हैं या कोई लेटर्स हैं वो आपके वहाँ पे पहुँचते हैं। कहाँ पे? जो एड्रेस आपने मेंशन किया होता है ऑक्यूपायर जो भेजता है। फिर क्या है, nature of the manufacturing process की भाई यहाँ पे क्या बन रहा है, बम बारूद गोला पटाखे बिस्किट्स लेज कुरकुरे, भूख लग गई, एनीवे ठीक है जी। और क्या है, carried on in the factory during the last twelve months, मतलब कि पिछले बारह महीने से तुम क्या कर रहे थे यहाँ पे, सर लेज बना रहे थे, ठीक है जी, या फिर कुरकुरे बना रहे थे, या फिर सर वो चूरन बना रहे थे, ठीक है जी। In case of factory's existence on the date of commencement of the act, मतलब कि इस एक्ट से पहले बारह महीने से पहले आप क्या क्या कर रहे थे, ठीक है जी। और क्या है, to be carried on the factory during the next twelve months in case of factories, मतलब कि अगले बारह महीने में आपने क्या काम करने वाले हो, कि जी बारह महीने पहले जी हम तो लेज बना रहे थे बट अब हम कुरकुरे बनाने वाले हैं, ठीक है जी। या फिर हम बारह महीने पहले दोनों लेज और कुरकुरे बनाए थे लेकिन अब हम मैगी बनाने वाले हैं, ठीक है जी। तो आप पीछे का क्या था और अगले बारह महीने का वो भी है। फिर और क्या क्या बताना पड़ता है कि टोटल रेटेड हॉर्स पावर जो है, मतलब हॉर्स पावर का मतलब क्या होता है, कितनी आपने इलेक्ट्रिसिटी हॉर्स पावर लगाई हुई है installed in factory which shall not include the rated horse power of any separate stand by plant, ठीक है जी। इसके बारे में नहीं है, मतलब कि आपका टोटल रेटेड हॉर्स पावर है।
और क्या क्या बताना है, name and manager of the factory, ठीक है जी, जैसे कि बताना पड़ेगा कि Jethalal Champaklal Gada is the owner और Natu Kaka is the manager of the factory, ठीक है जी। मैं तारक मेहता का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, ठीक है जी। फिर अगला क्या है, number of workers likely to be employed in the factory, मतलब कि जी हमारे ढाई सौ वर्कर्स लगने हैं, ठीक है जी। फिर क्या है, average number of workers per day employed during last twelve months, कि जी हमारे पिछले बारह मंथ में एवरेज जो है हमारे दो सौ या तीन सौ बच्चे बंदे लगते थे काम में, ठीक है जी। In case factory in existence of the date of commencement of the act, मतलब कि ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में थी, ठीक है जी। और इस respect, in respect of establishment come within scope of act for the first time, occupier shall send a written notice to chief inspector containing the particulars, मतलब कि लिखित में देना पड़ेगा चीफ इंस्पेक्टर को, जो कि सब सेक्शन वन में ऊपर हमने बात करी थी, कितने दिनों में, तीस दिन में ये सारा का सारा देना पड़ेगा from the date of commencement of the act, ठीक है दोस्तों। तो अब आते हैं, अब ये हो गया हमारा थर्टी डेज का क्लॉज। अब आते हैं अगला क्या है, before a factory engaged in manufacturing process, ठीक है जी, which is ordinarily carried on the less than one hundred and eighty working days, मतलब one hundred and eighty working days in the year resume working, occupier shall send a written notice to chief inspector containing the particular specified in subsection one, ठीक है जी। मतलब वन हंड्रेड एटी डेज का काम चल रहा है, ठीक है जी, तो उसको अपने चीफ इंस्पेक्टर को सारा का सारा स्पेसिफाई करके भेजना पड़ेगा। और क्या है, जब भी नया मैनेजर अपॉइंट होता है वो भी आपको ऑक्यूपायर को भेजना पड़ेगा इंस्पेक्टर को, किसमें, रिटर्न में। कब नया मैनेजर आ गया है आपका, तो सात दिन के भीतर में आपको बताना पड़ेगा कि सर नया मैनेजर आ चुका है, ठीक है। अब during any period no person has been designated as manager of factory during which the person designated does not manage the factory, any person found acting as a manager और if no such is found, the occupier himself shall be deemed to be the manager of the factory for the purpose of this act. मतलब कि सपोज वो जो आपका टाइम पीरियड है और उसमें कोई भी मैनेजर नहीं है या फिर कोई एक्टिंग मैनेजर है या फिर चलो कोई भी नहीं काम कर रहा है, तो ऑक्यूपायर को ही मैनेजर माना जाएगा, ठीक है जी, जब तक कि वो आया नहीं है। अब आते हैं सेक्शन एट और नाइन। सेक्शन एट और नाइन क्या है? सेक्शन एट क्या कहता है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो ऑफिशियल गैजेट में अपॉइंट करेंगे such person possessing as a prescribed qualification, मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट रखी है किस चीज़ के लिए। तो ये सेक्शन एट जो है वो इंस्पेक्टर्स के बारे में बात करता है। किसके बारे में? इंस्पेक्टर्स के बारे में, ठीक है जी। और वो क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो अपॉइंट कर सकती है इंस्पेक्टर्स जो कि क्वालिफिकेशन वो करेंगे, ठीक है जी।
और state government by notification officer gazette में क्या है, appoint any person to be a chief inspector, ठीक है जी, चीफ इंस्पेक्टर भी कह सकते हैं, जिसको जो पावर कंफर्म की जाएगी वो इस एक्ट के अंतर होगी, अंतर्गत होगी, ठीक है जी। अब देखिए, every district magistrate shall be an inspector for his district. तो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट जो है वो आपके इंस्पेक्टर रहेंगे, ये एक क्लॉज दिया है। अब सेक्शन 9 आते हैं, पावर ऑफ इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर साहब की पावर क्या है। अब देख लीजिए, अगर आपको डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को इंस्पेक्टर बनाया गया है तो आप देख लीजिए कि उनके पास कितनी ज़्यादा पावर होगी, वो देखते हैं। अब आपके इंस्पेक्टर क्या कर सकते हैं, वो एंटर कर सकते हैं अपने असिस्टेंट्स के साथ, ठीक है जी, जो कि आपके असिस्टेंट वो भी पब्लिक सर्विस में ही हैं, किसी भी फैक्ट्री में घुस सकते हैं, एग्जामिनेशन कर सकते हैं उस फैक्ट्री की, इंक्वायर कर सकते हैं कोई भी एक्सीडेंट हुआ है, डेंजरस अकरेंस हुई है, ठीक है जी, वो बोल सकते हैं कि हाँ भाई अपने रजिस्टर दिखाओ, अपने डॉक्यूमेंट्स करो, वो सीज़ कर सकते हैं, कॉपीज़ ले सकते हैं रजिस्टर के, ठीक है जी, और वो मेजरमेंट और फोटोग्राफ्स ले सकते हैं, रिकॉर्डिंग सी जो भी उनको नेसेसरी लगता है। तो ये इंस्पेक्टर की वो आ गई। अब आते हैं चैप्टर 3, ये हेल्थ से रिलेटेड है और यहाँ से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है दोस्तों। अब इसके बारे में जानते हैं कि हेल्थ से क्या रिलेटेड है, ठीक है, लेट्स सी. हेल्थ में क्या है, सेक्शन 11। सेक्शन 11 क्या कहता है, क्लीननेस। कहते हैं कि हर फैक्ट्री को क्लीन रखना पड़ेगा, फ्री फ्रॉम एफ्लूविया, जो कि ड्रेन, प्रिविया या फिर बाकी न्यूसेंस से निकल के आते हैं, और हर फ्लोर को क्लीन किया जाएगा वंस, क्या, once in every week by washing using disinfectant जहाँ पे नेसेसरी है। तो ये क्लीननेस के बारे में आ गया सेक्शन 11। सेक्शन 12 क्या कहता है, disposal of waste and effluents, ठीक है जी। अब इफेक्टिव अरेंजमेंट बनाने पड़ेंगे किस चीज़ के लिए, ट्रीटमेंट ऑफ वेस्ट जो है वो करनी है effluents due to manufacturing process. For example अगर कोई सीमेंट फैक्ट्री है तो एक effective disposal of waste system बनाना पड़ेगा, सेक्शन 12 में आया, ठीक है। अब आते हैं सेक्शन 13। सेक्शन 13 कहता है वेंटिलेशन एंड टेम्परेचर। अब क्या है कि प्रॉपर वेंटिलेशन चाहिए, इफेक्टिव एंड सूटेबल प्रोविजन जो है वो फैक्ट्री के लिए बनाने पड़ेगी। किस चीज़ के लिए, securing a securing and maintaining every work room into adequate ventilation, ताकि सर्कुलेशन जो है फ्रेश एयर की वो हो, ठीक है जी। और एक प्रॉपरली टेम्परेचर भी होना चाहिए। कई बार आपको ह्यूमिडिफायर भी लगाने पड़ते हैं, ह्यूमिडिटी भी आपकी रेगुलेट होनी चाहिए, ठीक है जी। सेक्शन 14 क्या कहता है, dust and fumes. Dust and fumes का क्या है कि कोई भी डस्ट और फ्यूम्स जो है या इम्प्योरिटीज ऑफ सच नेचर है उनको जो कि लाइकली इंजूरियस है, जैसे कि आपकी कुछ फैक्ट्रीज हैं जहाँ पे कि बड़े ज़्यादा हैजार्डस डस्ट निकलती हैं, ठीक है जी, जैसे पेंट इंडस्ट्री ही हो गई उसमें है, तो आपको प्रॉपरली क्या है, measure shall be taken to prevent inhalation accumulation of workmen, ठीक है जी, मतलब कि डस्ट या फ्यूम्स से बचने के लिए प्रॉपरली मेजर्स लेने पड़ेंगे ताकि उस टाइप के जो भी इम्प्योरिटीज़ हैं वो आपके सिस्टम में ना घुसे। पंद्रह, सेक्शन 15 क्या कहता है, Artificial humidification. Artificial humidification क्या होती है? In respect of all factories in which humidity of air is artificially increased. अभी देखिए ऊपर हमने की थी डस्ट एंड फ्यूम्स, अब सेक्शन 15 जो है पर्टिकुलरली आर्टिफिशियल ह्यूमिडिफिकेशन के बारे में करता है कि ऊपर आपके स्प्रिंकलर्स लग जाते हैं और उससे ह्यूमिडिटी बढ़ाई या कम किया जाती है। और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो रूल्स प्रिस्क्राइब करते हैं किस पे, स्टैंडर्ड ऑफ ह्यूमिडिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, या फिर regulating the methods use for artificial increasing the humidity of the air, मतलब कि आपकी ह्यूमिडिटी ऑफ द एयर कैसे होनी चाहिए, ठीक है जी। फिर ये क्या करते हैं, डायरेक्टिंग प्रिस्क्राइब टेस्ट, किस चीज़ के लिए, डिटरमिन करने के लिए कि ह्यूमिडिटी ऑफ एयर जो है वो करेक्टली कैरी की जा रही है या नहीं, मतलब कि रिकॉर्डेड हो रही है कि नहीं। और प्रिस्क्राइब मेथड जो है वो भी अडॉप्ट करने पड़ेंगे एडुकेट वेंटिलेशन के और cooling of the air in the work room. तो मतलब कि वर्क कल्चर जो है वो बिल्कुल ठीक होना चाहिए। सेक्शन 18 क्या कहता है, ड्रिंकिंग वाटर। अब सारे फैक्ट्रीज में क्या है, पानी की व्यवस्था होनी चाहिए और वो कन्वीनियंटली, कन्वीनियंटली सिचुएटेड होने चाहिए, ठीक है जी। For all workers employed there in sufficient supply of wholesome drinking water. अब देखिए जिसमें दो हंड्रेड फिफ्टी, टू फिफ्टी वर्कर्स हैं, जिसमें मोर देन 250 वर्कर्स हैं, वहाँ पे cooling drinking water during hot weather season होना ही चाहिए। अब ये ठीक है, 250 वर्कर्स का जो है 250 जो दिया है ये यहाँ से क्लॉज निकल के आया है, ठीक है। सेक्शन 19 जो क्या कहता है वो है लैट्रिन एंड यूरिनल्स, यूरिनल्स। अब कहते हैं कि हर, हर फैक्ट्री में सफिशिएंट लैट्रिन और यूरिनल्स होने चाहिए, ठीक है जी, प्रॉपरली, जो कि कन्वीनियंटली सिचुएटेड हो, ठीक है। अब क्या है कि सेपरेट एनक्लोज्ड एकोमोडेशन जो है वो मेल और फीमेल वर्कर्स के लिए होनी चाहिए। और प्रेजेंटली जो है नया जो क्या है ट्रांसजेंडर्स के लिए, ट्रांसजेंडर्स के लिए भी टॉयलेट्स का व्यवस्था के लिए बात की जाने लग पड़ी है और काफ़ी ज़्यादा फैक्ट्रीज़ में ये करा भी जा रहा है, ठीक है जी। और अब तो मतलब कि व्हील चेयर के लिए भी प्रोविज़न रखने का कह रहे हैं, तो ये फैक्ट्रीज एक्ट के अंदर आते हैं। अब जो इस टाइप की एकोमोडेशन है वो लाइटेड होनी चाहिए, प्रॉपरली वेंटिलेटेड होनी चाहिए और ठीक है जी, मतलब कि उसकी कुछ आपकी जो, जो भी उसकी स्पेसिफिकेशन है वो चीफ इंस्पेक्टर के परमिशन के बिना मतलब आपकी नहीं अप्रूवल होनी चाहिए, ठीक है जी। अब क्या होता है कि हर इन एवरी फैक्ट्री जहाँ पे more than 250 workers are ordinarily employed, ठीक है जी, तो उसका जो आपकी लैट्रिन और यूरिनल अकोमोडेशन जो है वो सैनिटरी टाइप्स में होने चाहिए, ठीक है जी, मतलब उसका जो है टाइप जो सैनिटरी टाइप्स में प्रॉपरली होना चाहिए।
अब आते हैं सेक्शन ट्वेंटी, स्पिटून, ठीक है जी, थूकदान। देखिए आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा फैक्ट्रीज़ में आपके पान, जर्दा, बीड़ी वगैरह का होता है, और आप क्योंकि कोविड में देखा है कि थूकना अलाउड नहीं है तो प्रॉपरली स्पिटून्स बने होते हैं, ठीक है जी, फैक्ट्रीज़ में। हर फैक्ट्री में क्या है, there is, there should be sufficient spittoons in convenient places, जो कि एक क्लीन और हाइजीनिक कंडीशन में होने चाहिए, ऐसा नहीं है कि गंदी सी कंडीशन में होने चाहिए। और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो रूल्स बनाएंगे किसके लिए, type and number of spittoon to be provided, और उसकी लोकेशन जो है फैक्ट्री में वो भी होनी चाहिए और वो क्लीन और हाइजीनिक कंडीशन में होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ हमारा जो है आज का लेक्चर ख़त्म हुआ है, ठीक है जी। फैक्ट्रीज एक्ट हम आगे कंटिन्यू करेंगे, बाकी एक्ट्स भी करेंगे, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये लेक्चर कैसे लगा, ठीक है। और अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, और मैं चलता हूँ। Take care, bye bye.